दोस्तों, Bageshwar dham में देखने को मिला एक और अद्भुत चमत्कार। आपने आज तक इतना बड़ा बंदर कहीं ना देखा होगा, ना सुना होगा। ये कोई बंदर नहीं, ये है साक्षात हनुमान जी। दोस्तों, आप बन रही हैं वीडियो में, हम आपको बताते हैं पूरी बात। दोस्तों, आप सभी को पता है कि अभी गुरुजी धाम पर ही हैं और प्रतिदिन तीन घंटे का Divya darbar धाम पर ही लगते हैं और जिसमें कई लोगों की अर्जी स्वीकार होती है और उनका कल्याण भी होता है, जिसके कारण Bageshwar dham पर जनसैलाब बना रहता है। दोस्तों, हाल ही में Bageshwar dham पर एक बहुत बड़ा चमत्कार देखने को मिला। वैसे तो Bageshwar dham में चमत्कार देखना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि Bageshwar dham में साक्षात हनुमान जी विराजमान हैं। दोस्तों, कुछ दिन पहले की बात है, गुरुजी धाम पर Divya darbar लगाए हुए थे और उसमें एक लड़के की अर्जी स्वीकार हुई, जिसमें गुरुजी ने उसके बारे में सब कुछ बता दिया और उसकी सभी समस्याएं बता दें और उनका उपाय भी बता दिया। दोस्तों, यह सब पास में ही खड़े हुए कुछ लड़के देख रहे थे जो कि किसी अन्य धर्म के थे। दोस्तों, यह देखकर वह लड़के जोर जोर से हंसने लगे। जब गुरुजी का ध्यान उन लड़कों पर गया तो गुरुजी ने उन्हें बुलाया और पूछा, तुम क्यों हंस रहे थे? तब उसे लड़कों ने कहा, जो तुमने इसका पर्चा बनाया है, तुमने इसका माइंड पहले से ही पढ़ लिया होगा और एक बंदर की आकृति वाले इंसान को तुम भगवान का दर्जा दे रहे हो और हम इसे भगवान नहीं मानते। हाँ, यदि तुम शक्तिशाली हो तो और बालाजी के भक्त हो तो हमें कोई अलग चमत्कार करके दिखाओ तो हम मान जाएंगे कि बालाजी हैं, बंदल नहीं। दोस्तों, गुरुजी ने कहा, मैं कोई चमत्कारी नहीं हूं जो तुमको चमत्कार दिखाओ। हाँ, मेरे बालाजी जरूर सब कुछ कर सकते हैं और यदि बालाजी ने तुमको अपनी शक्तियां दिखाएं या चमत्कार दिखाए तो फिर तुम क्या करोगे? उन्होंने कहा, मैं सनातन धर्म हमेशा के लिए स्वीकार कर लूंगा और मान जाऊंगा कि सनातन धर्म ही सर्वश्रेष्ठ है। तब दोस्तों, Divya darbar में हजारों लोग बैठे हुए थे। सभी लोगों के सामने गुरुजी ने बागेश्वर हनुमान जी से प्रार्थना की कि प्रभु, अब परीक्षा की घड़ी है हमारी, आप हमारी लाज रखो। इतना कहते ही आसमान में हाथी जितना विशाल आकृति वाला बंदर नजर आया, जो बंदर नहीं साक्षात हनुमान जी थे, लेकिन वह अपने प्रत्यक्ष रूप का सबको दर्शन नहीं दे सकते, इसलिए उन्होंने बंदर के रूप की आकृति ली। यह देखकर वह अन्य धर्म के लोग गुरुजी के चरणों में गिर गए और सभी लोग जो बैठे हुए थे वह जय श्री राम, जय बालाजी, जय Bageshwar dham, दादा गुरु महाराज, सन्यासी बाबा के नारे लगाने लगे। और दोस्तों, उन लोगों ने सनातन धर्म स्वीकार कर लिया दिल से और हमेशा के लिए बालाजी के भक्त हो गए। दोस्तों, Bageshwar dham में आपको हजारों ऐसे चमत्कार मिल जाएंगे, ऐसे ही प्रसिद्ध नहीं है विश्व भर में Bageshwar dham. दोस्तों, यदि आप लोगों को बागेश्वर बालाजी का चमत्कार पसंद आया हो तो वीडियो में एक लाइक जरूर करें। धन्यवाद।